हेलो मेरे एग्जाम वॉरियर्स, मैं Deepa Verma Abhipsa Education For Excellence के इस ई लर्निंग क्लासेस में आप सभी का स्वागत करती हूँ। तो बच्चों अब हम बस हमारा ती, दो से तीन ही चैप्टर बचा है, उसके पूरा हमारा एसएसटी कंप्लीट हो जाएगा। और आपने इतने मस्त तरीके से पढ़ा है कि आप मस्त एक एक दिन एक एक चैप्टर पढ़ते आ रहे हो, प्रैक्टिस कर रहे हो, ये मुझे मेरे बच्चों से पता चल रहा है ना। तो बच्चों इसी तरीके से आपका प्रैक्टिस करते चलो, क्या है जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे एग्जाम के दिन उतना दिमाग काम करेगा, है ना। तो डरना नहीं है, बहुत छोटे छोटे रूप में, इसलिए मैंने पूरे वीडियो ऐसे बताया कि भैया सुनो और पढ़ लो, सुनो पूरा ये सामाजिक विज्ञान की इतनी मोटी सी बुक हो गया मेरे बच्चे पूरा पढ़ लिए, है ना। तो बिल्कुल टेंशन की बात नहीं है बच्चे, बस लिखते चलो करते, जितना ज़्यादा हो सके रिटर्न प्रैक्टिस करते चलो, ठीक है। तो चलो अब अब आज चैप्टर चालू करते हैं। कौन सा भाई दिख रहा है क्या? ग्लोब, ग्लोबलाइजेशन, वैश्वीकरण, ठीक है। चलो हम अपने चैप्टर पे आ जाते हैं। देखो हमारा इकाई नौ था, ठीक है, इसमें मानव अधिवास, लोकतंत्र और सामाजिक आंदोलन और वैश्वीकरण, ठीक है, जिसमें एक तीन पांच मार्क्स से क्वेश्चन आते हैं। मानव अधिवास हम कर चुके हैं, आज क्या हम करेंगे वैश्वीकरण, ठीक। चलो क्या है अध्याय इक्कीस हमारा क्या है वैश्वीकरण, ठीक। तो देखो वैश्वीकरण बच्चे क्या बोल रहे हैं, पूरा वैश्व विश्व का एकीकरण। अगर आप वर्ड को देखोगे तो पूरा विश्व का एकीकरण है ना। तो इसे देखो आप लोग अभी मोबाइल देख रहे हो, है ना, मोबाइल में पढ़ रहे हो, तो ये मोबाइल कहीं ना कहीं से इंपोर्ट हुआ होगा, कहीं ना कहीं से आया होगा। आप लोग डिफरेंट डिफरेंट टाइप के फूड खाते हो, आजकल मोमोज बहुत चल रहे हैं ना, मोमोज हर कोई खा रहा है, ये कहाँ का, चाइना का आ गया। हमारे घर में हर कोई ना कहीं ना कहीं चाइनीज आइटम है। तो ये सब क्या है, वैश्वीकरण का प्रतिरूप है कि आज हमारे घरों में, चाहे हम गाँव में क्यों ना हो, दूसरे देश की बनी हुई चीजें भी उपलब्ध है। तो यही क्या हुआ मेरे बच्चों, वैश्वीकरण, है ना। तो इसके विभिन्न प्रतिरूप हमें देखने मिलते हैं। हम मोबाइल यूज कर रहे हैं वो दूसरे जगह से है, हो सकता है हम कपड़े पहने वो दूसरे देशों के हो, शूज वगैरह जो भी हमारे घर में टीवी है वो क्या है, कहीं ना कहीं अलग अलग देशों से बन के आते हैं, है ना। या कुछ है हमारी चीजें हैं हमारे देशों से दूसरे जगह जाते हैं। तो यही सब क्या है, वैश्वीकरण, है ना। तो इस चैप्टर में आपको वही पढ़ना है कि वैश्वीकरण क्या है भाई, पहले परिस्थितियां क्या थी, जब नाइनटीन नाइनटी वन में जब चीजें बदली, उदारीकरण आया, निजीकरण, वैश्वीकरण, तो क्या हुई, तो ये सब चीजों को आपको क्या है पढ़ना है, ठीक है। एक मिनट बच्चों, तो देखो विश्व वैश्वीकरण पढ़ना, जैसे मेरे को गर्मी लगी मैंने एसी चालू कर दी, है ना, तो ये भी क्या हुआ, मैंने हमारे यहाँ जो एसी चल रहा है वो कहीं से आया होगा, है ना। ये बोर्ड में हम जिसमें पढ़ा रहे हैं आपको, वो आप जो टेक्नोलॉजी का, इंटरनेट का यूज कर रहे हैं, ये सब क्या है, वैश्वीकरण के बाद बहुत डेवलप हुई है ना। तो चलो यही हमारा वैश्वीकरण है पहला, ठीक है। आगे देखते हैं अंतर्देशीय उत्पादन, मतलब हमारे देश में उत्पादन होता था, है ना। पहले क्या था, नाइनटीन नाइनटी वन के पहले जब हम स्वतंत्र हुए उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद, तब तक क्या होता था, हमारे यहाँ देश की चीजें बन रही है ना। तो गवर्नमेंट क्या करती थी, बाहर से आने वाली चीजों को थोड़ा रोकती थी। क्यों? क्योंकि हमारे यहाँ जो उत्पादन हो रहा है वो उसी से हम क्या करें, अपने देश की अर्थव्यवस्था को चलाएं, ठीक है। अगर हमारे यहाँ जो चीजें बन रही है, ठीक है, वो तो अच्छी बात है, लेकिन सेम चीजें हमें दूसरी जगह से लाना है तो क्या करना पड़ेगा, हमें उसे मंगाना पड़ेगा, तो उसको क्या कहते हैं, आयात, ठीक है। सेम अगर हमारे यहाँ जो चीजें बनी उसको दूसरी जगह भेजना है तो उसको क्या कहते हैं, निर्यात। तो ये आयात और निर्यात ही क्या है, वैश्वीकरण का आधार होता है, ठीक।
बड़ी कंपनियों द्वारा आउटसोर्सिंग के रूप में स्थानीय कंपनी की सेवाएं प्राप्त करने हेतु इस तरह के जिन केंद्रों की मदद ली जाती है उन्हें क्या कहते हैं, बीपीओ, ठीक है। अब देखो हम तो सामान को भेज दे रहे हैं, ठीक, सामान ले आ रहे हैं, लेकिन अगर कोई बैठा हमारे यहाँ कोई व्यक्ति बेंगलोर में बैठा व्यक्ति अमेरिका के लोगों का काम कर रहा है तो कैसे करेगा भाई, सेंटर डालेंगे और वहां वो क्या है टेलीफोनिक रूप में सेवाएं देंगे। तो इसी को क्या कहते हैं हम लोग, बिजनेस प्रोसेस आउटसोर्सिंग, ठीक। इनसे बड़ी कंपनियों को कम लागत पर सेवाएं उपलब्ध हो जाती हैं। ये सेंटर उन देशों में स्थापित किए जाते हैं जहां संचार साधनों जैसी बुनियादी सेवाओं का व्यापक विस्तार होता है, ठीक है। तो बीपीओ क्या है भाई, बीपीओ क्या है, आउटसोर्सिंग के रूप में स्थानीय कंपनी को सेवाएं देना, ठीक। अब आ जाओ बहुराष्ट्रीय एमएनसीज, ठीक है, हमारे एमएनसीज बहुत सारी हैं, ठीक, या इवन हमारे जो देश की है विप्रो हो गया, ये सब क्या है वो भी अब दूसरे देशों में जाके काम कर रही है। तो यही क्या होता है मल्टीनेशनल कंपनी, मतलब एक देश है वो क्या दूसरे जगह में जाके काम करेगी, पूंजी लगाएगी, अपने क्या बोलते हैं अपने फैक्ट्री स्थापित करेगी, है ना। तो हमने पिछले चैप्टर में ही पढ़ा है। तो यही क्या होती है, बहुराष्ट्रीय कंपनियों का काम होता है, ठीक है। तो इसी को क्या कहते हैं हम लोग, एमएनसीज, ठीक है। ये ऐसी कंपनियां होती है जो एक से अधिक देशों में वस्तुओं के उत्पादन पर नियंत्रण तथा स्वामित्व रखती हैं। इनके द्वारा उत्पादन के लिए कच्चे माल की तलाश पूरे विश्व में की जाती है तथा प्राप्त उत्पाद को विश्व स्तर पर बिक्री की जाती है, ठीक। जैसे हमारे यहाँ बहुत सारे प्रोडक्ट्स होते हैं वो दूसरे देश के होते हैं जो हमारे घरों में होते हैं, है ना। तो ये क्या है, बाहर की फैक्ट्रियाँ, बाहर की कंपनी होती है जो हमारे भारत में फैक्ट्री लगाती है, उत्पादन करती है, फिर हम भारत में बेचती है। इवन भारत में उत्पादन होने के बाद क्या देगी, उसको चाइना भेज देगी, या चाइना में प्रोडक्ट करेगी भारत ले आएगी। तो यही क्या है, वैश्वीकरण का स्वरूप है कि एक जगह कोई चीजें बन रही है, है ना, लेकिन वो विभिन्न चैनलों के थ्रू दूसरे जगहों पे भी जाती है, ठीक है। तो यही क्या होती है, बहुराष्ट्रीय कंपनियों का काम होता है। वो क्या करती हैं, जहाँ देखती हैं कि कम लागत पर रोजगार मिल जाएगा, भूमि मिल जाएगी और वहां पे कच्चे माल का है, तो वो क्या करेंगे, अपने यहाँ बना के नहीं भेजेंगे, वहीं बनवा लेंगे, ठीक, वहीं बनवा लेंगे। तो जैसे अगर कोई अमेरिका की कंपनी है, उसके यहाँ से सामान आएगा तो उस पर टैक्स भी लगेगा। अब भारत में बन रहा है तो हमारे यहाँ टैक्स कम लगेगा, तो वो क्या करेगा, भारत में ही अपनी फैक्ट्री लगाएगा, वहाँ के लोगों को रोजगार देगा और वहीं उत्पादन करके फिर भारत में बेचेगा। तो उससे क्या, उसको टैक्स कम लगा, ऊपर से वहाँ उसने पूंजी यहाँ लगाई तो भारत को भी फायदा हुआ। तो इस तरह से क्या है, एमएनसी को हमारे भारत सरकार भी क्या है प्रमोट करती है कि आप आइए और हमारे यहाँ फैक्ट्रीज लगाइए, ठीक। तो यही क्या काम होती है, बहुराष्ट्रीय कंपनियों का काम होता है, ठीक। आगे आ जाओ वैश्वीकरण। वैश्वीकरण क्या है, विदेशी व्यापार का एक बड़ा भाग बहुराष्ट्रीय कंपनियों द्वारा नियंत्रित है, ठीक। अधिक विदेशी व्यापार और अधिक विदेशी निवेश के परिणाम स्वरूप विभिन्न देशों के बाजार और उत्पादनों में एकीकरण हो रहा है। विभिन्न देशों के बीच परस्पर संबंध और तीव्र एकीकरण की प्रक्रिया को ही वैश्वीकरण कहा जाता है। विभिन्न देशों के मध्य जो परस्पर क्रियाएं होती हैं उसी को क्या कहते हैं हम, वैश्वीकरण कहते हैं। फिर से पढ़ो, विभिन्न देशों के बीच परस्पर संबंध और तीव्र एकीकरण की प्रक्रिया को ही क्या कहते हैं, वैश्वीकरण। मतलब पूरे हर जगह क्या है, जैसे हमारे यहाँ नेस्कैफे वो बाहर की कंपनी है, ठीक है, बहुत सारे प्रोडक्ट्स होते हैं हम बाहर का यूज करते हैं। हमारे यहाँ पतंजलि अब पूरा विश्व व्यापार बन चुका है, ठीक। तो यही सब क्या है, अमूल, अमूल क्या हमारे भारत के साथ अन्य देशों में भी जाता है। एसबीआई बैंक है वो केवल भारत में सर्व नहीं करती, दूसरे देशों में भी सर्व करती है। तो ये सब चीजें क्या है, एकीकरण हो रहा है, मतलब बैंकिंग सेवाएं सब जगह हो रही है। हमारे यहाँ हैदराबाद बेंगलुरु में देखोगे आईटी सेक्टर है, तो जो बहुत ज्यादा अमेरिका ब्रिटेन जैसे कंपनियों के साथ काम करते हैं, स्वीडन कंपनियों में काम करते हैं। तो ये सब क्या है, वैश्वीकरण का स्वरूप है, जहां एक कंपनी बैठ, एक कंपनी का व्यक्ति क्या है, एक जगह बैठ के कई लोगों से काम कर सकता है, ठीक है, या एक कंपनी के एम्प्लॉइज अलग-अलग देशों में काम करते हैं। तो यही क्या है, वैश्वीकरण का स्वरूप है, जो अलग-अलग जगह के लोगों को क्या कर रहा है, एकीकृत कर रहा है, ठीक। तो आपको वैश्वीकरण समझ आ गया। वैश्वीकरण के कारक, वैश्वीकरण के कारक क्या होंगे भाई? सबसे बड़ा, हम अगर यहाँ बैठे दूसरी जगह कनेक्ट कर पाए तो सबसे बड़ा कारक क्या होगा? टेक्नोलॉजी, प्रौद्योगिकी। प्रौद्योगिकी ऐसी डेवलप होगी कि भाई आप यहाँ बैठ के, बेंगलुरु में बैठा व्यक्ति अमेरिका के लोगों का काम कर रहा है रात में बैठ के, तो क्या है, इंटरनेट सेवाएं, तकनीक हमने वैसे डेवलप की, सैटेलाइट्स वैसे की है, तो ये सब प्रौद्योगिकी का काम आएगा, है ना। और दूसरा क्या होगा, रोजगार, कि भाई सच में वैसे लोग काम के लिए मिल रहे हैं जो भारत में बैठे अमेरिका के लोगों का काम कर सके, या वहाँ हमारे हैदराबाद में बैठा कोई व्यक्ति रात के दो बजे बैठ के अमेरिका का काम कर सकता है। तो भाई वैसे काम करने वाले होना चाहिए ना, वैसे क्या ट्रेनिंग प्राप्त होने चाहिए, वैसे कुशल कारीगर होने चाहिए। तो ये सब क्या है, वैश्वीकरण को जोड़ते हैं, ठीक। वैश्वीकरण का दूसरा क्या होगा, पूंजी। भाई अगर किसी के पास कोई बड़ी कंपनी है और उसको कोई प्रोडक्शन करना है, लेकिन वो अपने यहाँ प्रोडक्शन करके भेजेगी हमारे यहाँ तो बहुत ज़्यादा कॉस्ट पड़ेगा, उससे अच्छा भारत में ही फैक्ट्री बना ले, तो क्या वो पूंजी लगा रही है, तो ये भी तो वैश्वीकरण का स्वरूप हुआ है ना। तो ये सब क्या है जो वैश्वीकरण को प्रभाव करते हैं, ठीक। चलो आगे आओ जाओ बच्चों, विदेशी व्यापार और विदेशी निवेश का उदारीकरण। विदेशी व्यापार और विदेशी निवेश का उदारीकरण मतलब क्या है कि हमें बाहर के लोगों को भी आने देना, ठीक। ये कब से हुआ, 1991 के बाद। हमने पढ़ा था 1991 के बाद क्या आया था, वैश्वीकरण, उदारीकरण, निजीकरण, हम ये पहले ही पढ़ चुके। तो वही उदारीकरण करना, यही भी आपको वही लिखना है, क्या कि उदारीकरण में क्या है, सरकार अन्य कंपनियों को भी छूट देती है, आयात निर्यात कर में कमी करती है, ठीक है, कुछ जो अलग अलग नियम कानून आती है उसमें ढील देती है। तो वही क्या होता है उदारीकरण, कि जो विदेशी हैं वो भी क्या है यहाँ आके काम कर सके। निवेश करेंगे तो क्या होगा, निवेश करेंगे तो पैसा आएगा, पैसा आएगा तो क्या होगा, फैक्ट्रीज लगेंगी, फैक्ट्रीज लगेंगी तो जैसे गुड़गांव में फैक्ट्री लगी तो क्या वहाँ के लोगों को काम मिलेगा। हमारे यहाँ जैसे बलौदा बाजार में बहुत सारे सीमेंट उद्योग है, तो कई ठोक लाफार्ज को लेकर क्या बाहर की कंपनियाँ हैं, तो वो क्या होगा, उससे क्या होगा, यहाँ के लोगों को रोजगार मिलेगा। तो ये सब चीजें क्या है, विदेशी निवेश भी क्या करती है, भारत अगर आती है तो क्या करती है, यहाँ डेवलपमेंट करती है, ठीक। चलो आगे आ जाओ बच्चों, भारत में वैश्वीकरण का प्रभाव।
वैश्वीकरण का प्रभाव देखो तो आप लोग बहुत अच्छा जानते हो कि बहुत ज़्यादा सकारात्मक प्रभाव है। सकारात्मक प्रभाव कैसे? बाहर की टेक्नोलॉजी आएगी तो क्या हुए, हमें अच्छे प्रोडक्ट्स मिलेंगे, हमारी लाइफस्टाइल चेंज होगी, हमारे रहने सहने का, रहन सहन का तरीका बदलेगा, हमारी सोच बदली, नए नए टेक्नोलॉजी से यूज़ किए, हमारे आईटी सेक्टर आया, ये सब सकारात्मक प्रभाव हुए, चीज़ें सस्ती हुई। लेकिन इसके क्या सकारात्मक प्रभाव ही हुए, नकारात्मक प्रभाव नहीं हुए? बिल्कुल हुए भाई। नकारात्मक प्रभाव क्या हुए कि जो पहले कार्य जो हथकरघा उद्योग थे वो पूरे तरीके से बंद हो गए, काम के तरीके बदले, पहले क्या हाथ से काम होता था बहुत ज़्यादा तो बहुत लोगों की आवश्यकता होती थी, अब क्या हो गया मशीनों से हो गया, तो क्या हुआ दस आदमी के काम एक ही मशीन कर रहा है तो एक ही व्यक्ति की ज़रूरत है, ठीक है। ऊपर से मशीन बहुत हैवी आते हैं तो उसकी कॉस्टिंग है, ठीक है, तो आप क्या करोगे, उसकी कॉस्टिंग तो कट नहीं कर सकते, तो आप क्या करोगे, मजदूरों को कम पे करोगे तो श्रमिक रोज जो वेतन होता है वो कम होने लगता है। तो इसके सकारात्मक पहलू है कि हमारी लाइफ स्टाइल चेंज होती है, हमारे रहने सहने का तरीका अच्छा होता है, हम टेक्नोलॉजी के साथ कनेक्ट होते हैं। लेकिन वहीं जो लोअर तबके के हैं उनको बहुत ज़्यादा घाटा भी होता है। कैसे? क्योंकि उनको कम वेतन मिलता है, उनके कई उद्योग बंद हो जाते हैं, कई लोगों को रोजगार नहीं मिल पाता। तो ये क्या वैश्वीकरण का प्रभाव नकारात्मक भी हुआ, सकारात्मक प्रभाव, ठीक है। तो आपको इस तरीके से आंसर वहां लिखना होगा। आगे आ जाओ, प्रतिस्पर्धा और रोजगार की अनिश्चितता, बिल्कुल सही बात है, क्योंकि जब नए नए फैक्ट्रीज आएंगी, ठीक है, तो वो क्या करेंगे, दस लोगों की जगह एक मशीन, तो वही वैसी भी रोजगार की समस्या आ गई। ऊपर से हर कोई नया टेक्निक सीख के आ रहा है, नए नए स्किल्स के साथ आ रहा है, तो अगर आपके पास नई स्किल्स है तो पुराने वाले को क्यों लेंगे भाई, है ना। तो इसके लिए क्या है, गवर्नमेंट स्किल इंडिया प्रोग्राम चलाती है, है ना, ताकि आप नई तकनीकों को सीख सके। आईटी सेक्टर में बहुत ज़्यादा बूम का टाइम है, तो हमको क्या करता है, वैसी चीज़ें सीखनी पड़ती है। अगर आप कहीं जाओ, है ना, आप बोलोगे मोबाइल चलाना आता है, चलो अच्छी बात है, कंप्यूटर चलाना आता है, अच्छी बात है, क्या आपको कोडिंग करनी आती है? मेरे को तो पता भी नहीं है, तो काम कैसे होगा? तो इसीलिए क्या नई तकनीकों का प्रयोग होना जरूरी है ना। तो उसके लिए क्या भाई रोजगार की समस्या आती है, क्योंकि अगर आप अभी ट्रेंड के अनुसार काम नहीं करोगे, है ना, हम लोग क्या है बच्चे गांव के हैं, है ना, तो जनरली क्या होता है, हमें उतनी ज़्यादा टेक्नोलॉजी से हम कनेक्ट नहीं कर पाते, जो आज की जनरेशन की मांग है हम उससे कनेक्ट नहीं कर पाते। हम क्या सोचते हैं, दसवीं पास कर लेथन ओकर बाद देखबो, तो ये दसवीं पास कर लेथन ओकर बाद देखबो, पूरा जिंदगी भर देखत रह जथन, है ना। तो आप मन ला करना का होते भाई, अभी सोचो, है ना, जैसे दसवीं के पेपर होई तुरंत सोच लेना चालू कर दूँ कि भैया मोला करना का है, आगे पीछे जेन भी होई, पहली मोला अपन करियर डिसाइड करना है कि मोला ग्यारहवीं में का सब्जेक्ट लेना है, बारहवीं में कैसे पढ़ना है, ग्यारहवीं बारहवीं में सब्जेक्ट लेना है तो कॉलेज कौन सा जाना है, कॉलेज कौन सा जाना है तो कोर्स कौन सा लेना है, ये सब चीज़ ला ना अभी से प्लानिंग करके रख लो, नहीं तो ये प्रतिस्पर्धा जिन है ना बहुत ज़्यादा है। कॉलेज में जिस दिन जाहूँ ना उस दिन पता चली, तो अपन ला अपन ला वैसे डेवलप करना शुरू कर दो, पर्सनालिटी डेवलपमेंट ले आओ, लोग इस बात से बात करे पर सीखो, नई टेक्निक से सीखो, का का सब्जेक्ट होते ये सब ला देखो। ये जब करूँ ना तब कहीं जाके दसवीं ग्यारहवीं के बाद एक अच्छा कॉलेज में जाऊँ, अच्छा कॉलेज में जाऊँ तब पूरे चीज़ें, एक अच्छा कॉलेज ना अभी तक स्कूल में हो सब चीज चल रही, लेकिन जे दिन कॉलेज में जाहू ना वो दिन असली हकीकत पता चली। तो अपन आप ला ना आज से वो ह-, स्कूल के तैयारी पर शुरू, कॉलेज के तैयारी पर शुरू कर दो, है ना। तो ओकर ला अपना आप ला सोचे शुरू कर दो, मोला कॉलेज जाना है तो मोला कैसे पढ़ना चाहिए, मोला का चीज चाहिए, मोला कौन सा सब्जेक्ट लेना है। अच्छा को-, मोर सहेली लेवत तो विज्ञान ले लो, बायो ले लो का, बिल्कुल नहीं। ते का में बने हस ओला देख, कॉमर्स लेके पढ़बे तो सीए भी बन सकत हस और चार्टर अकाउंट कुछ भी और बन सकत हस। कोई तर्क में अच्छा हो तो तुम लॉयर बन सकत हो। बहुत सारा चा है बेटा, ऐसे नहीं कि एक ही दो ठन है, हजार तरीका से है। मैं बताऊं तुम एक एक करके, है ना। तब वो सब लीला हमन करबो दसवीं के बाद, है ना। लेकिन अभी क्या करना है, प्रतिस्पर्धा, आपके एग्जाम में भी प्रतिस्पर्धा है, तो ओला बिल्कुल नहीं छोड़ना है, ठीक है। चलो आगे आ जाओ। पर्यावरण पर प्रभाव, सबसे ज्यादा प्रभाव क्या पड़ रहा है वैश्वीकरण का? पर्यावरण पर। क्यों? क्योंकि हमने जैसे देख रहे हो ना, अभी कभी गर्मी है, किसी दिन ठंडी हो रही है, बारिश ढंग से नहीं हो रही अभी, है ना, गांव में पूरा खेती इसने जा रहे थे, वो सब के कारण क्या है वैश्वीकरण। बहुत ज्यादा फैक्ट्री लगाथन, बहुत ज्यादा प्रदूषण करथन, दूसरा देश के बना के बड़े बड़े फैक्ट्री लगाते, लेकिन ओकर जिम्मेदारी नहीं लेवते भैया कि चलो हमन फैक्ट्री लगा है तो ओला साफ करे की जिम्मेदारी भी हमारे, नदी में पूरा कचरा छोड़ देते, ये सब के कारण का पर्यावरण प्रभाव पड़ते और पर्यावरण पर बुरा प्रभाव पड़ी तो वो इन शॉर्ट पूरा देश ला हानि करते, ठीक है। तो वैश्वीकरण यही है, पूरा विश्व ला साथ लेके चलना, एकीकरण करना, उदारीकरण मतलब का है सभी नियम कानून में ढील देना, ये सब उदारीकरण वैश्वीकरण। तो यही से पूरा का है आपके चैप्टर के क्वेश्चन बनी। चलो हम अपन क्वेश्चन पे आ जाते हैं, ठीक है। तो ये देखो इसमें से क्या है, जो पहले वन मार्क्स से क्वेश्चन है हम लोग उसको देख लेते हैं। आज त्वरित विस्तृत जानकारी का साधन है, कौन सा होगा भाई? हम लोग तुरंत, आप लोग बैठ रहे हो, है ना, पढ़ रहे हो, एग्जाम कब होने वाला है, मुख्यमंत्री काका ने कहा कि ही सब आ जाते हैं, है ना। तो किसके द्वारा आता है भाई? इंटरनेट के द्वारा, ठीक। भारत में बहुत बड़ी मात्रा में आयात होती है, कहाँ से होती है भाई? हम लोग किसका सबसे ज्यादा यूज करते हैं? चाइनीज आइटम का, ठीक है। एक से अधिक देशों में उत्पादन पर नियंत्रण और स्वामित्व रखती है, कौन सी रखती है? बहुराष्ट्रीय कंपनियां, एमएनसीज, ठीक। पिछले कई वर्षों में भारत का विदेशी व्यापार क्या हुआ है? बढ़ा है कई गुना, ठीक। वैश्वीकरण को मजबूत बनाने में सहायक होते हैं सूचना प्रौद्योगिकी, मजदूर, तैयार माल, सरकार। सूचना प्रौद्योगिकी, आईटी सेक्टर अच्छा होगा तभी तो क्या है वैश्वीकरण होगा, हम एक जगह से दूसरी जगह कनेक्ट कर पाते हैं, ठीक है। वैश्वीकरण को कहा जाता है भूमंडलीकरण। आगे आ जाओ, वैश्वीकरण के फलस्वरूप दो देशों के उत्पादनों के बीच प्रतिस्पर्धा क्या होती है? बढ़ जाती है। वैश्वीकरण की प्रमुख विशेषता है वस्तुओं का प्रवाह, पूंजी का मुक्त प्रवाह, प्रौद्योगिकी का मुक्त प्रवाह, सभी चीज का। तो आंसर क्या होगा? उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार संबंधी नियमों को निर्धारण करने वाली संस्था कौन सी है? कौन होती है भाई? डब्ल्यूटीओ, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, ठीक। वैश्वीकरण का सबसे नकारात्मक प्रभाव किस क्षेत्र में देखा गया? कृषि और ग्रामीण क्षेत्र में, ठीक।
नई आर्थिक नीति के घटक क्या है? निजीकरण, वैश्वीकरण, वैश्वीकरण उदारीकरण, उदारीकरण निजीकरण, उदारीकरण निजीकरण वैश्वीकरण। ये कब आया था हमारे यहाँ? 1991 में, ठीक। ये हो गया आपके वन मार्क्स के क्वेश्चन। चलो अब इस चैप्टर से हम आगे क्वेश्चन में आ जाते हैं। अपने शब्दों में उदारीकरण को समझाइए। बच्चों देखो, मैंने पिछले एक और चैप्टर में बताया था उदारीकरण, अब इस चैप्टर में तो आपको याद करना है, उदारीकरण कहीं से भी आ सकता है ना, तो बस थोड़ा सा लिखना है। क्या लिखना है भाई? विदेशी व्यापार और निवेश पर अवरोध और प्रतिबिंब को हटाना उदारीकरण कहलाता है। किसी भी प्रकार से प्रतिबिंब को हटाना क्या कहलाता है? उदारीकरण कहलाता है, ठीक। उदारीकरण की नीति के कारण उत्पादक स्वतंत्र रूप से निर्णय ले सकते हैं। उत्पादकों पर सरकार का नियंत्रण कम हो जाता है। वे उत्पाद, प्रक्रिया, विक्रय सभी मामलों में स्वतः निर्णय ले सकते हैं, उसे ही उदारीकरण कहा जाता है। सिंपल सी बात है, आप अपनी पढ़ाई के लिए स्वतंत्र हो, ठीक। आपको कोई आके नहीं बोलेगा कि आज एसएसटी पढ़ना है, आज आपको science पढ़ना है। आप अपनी पढ़ाई के लिए स्वतंत्र हो कि आपको कैसे पढ़ाई करना है। यही क्या हुआ? उदारीकरण, ठीक है, कि आपको कोई जबरदस्ती आके नहीं बताएगा। सिंपल भाषा में उदारीकरण। विदेशी व्यापार में हर के, आपके निर्णयों की प्रतिबंध को हटाना, वही क्या होगा? उदारीकरण, ठीक, समझ गए। चलो आगे बढ़ो। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। उदारीकरण का अर्थ स्पष्ट करते हुए बहुराष्ट्रीय कंपनियों का विवरण दीजिए, ठीक है। तो उदारीकरण क्या था भाई? विदेशी व्यापार और निवेश से आर्थिक प्रतिबिंब हटाना। क्या है? विदेशी व्यापार से आर्थिक प्रतिबिंब हटाना, क्या हुआ? उदारीकरण, ठीक। उत्पादकों पर सरकार का नियंत्रण कम हो जाता है। उत्पादन प्रक्रिया और विक्रय सभी उत्पादकों का निर्णय उदारीकरण कहलाता है। मतलब अगर मैं कोई प्रोडक्शन कर रही हूँ तो मैं फ्री हूँ कि मैं किसी भी तरीके से काम कर सकती हूँ, ठीक है। ये हो गया उदारीकरण। बहुराष्ट्रीय कंपनियां क्या होती हैं भाई? ऐसी कंपनियां होती हैं जो एक से अधिक देशों में वस्तुओं के उत्पादन पर नियंत्रण है, स्वामित्व रखती हैं। इनके द्वारा उत्पादन के लिए कच्चे माल की तलाश पूरे विश्व में की जाती है और जहां अच्छा उत्पाद होता है वो वहीं कंपनी लगाती है। उदारीकरण, और उदारीकरण होगा तभी तो एमएनसीज यहाँ आएंगी। तो उदारीकरण एमएनसीज क्या है? एक जुड़े हुई हैं। जब किसी देश में उदारीकरण होगा तभी तो वहाँ एमएनसीज जाएंगी और वहाँ क्या प्रोडक्शन करेंगे, ठीक। आज बहुराष्ट्रीय कंपनियों का विकास युग है। कंपनियां मजदूरों की अपेक्षा स्वयं के हित का अधिक ध्यान रखती है। ये कंपनियां आर्थिक लाभ समाज के अंतिम व्यक्ति तक पहुंचाने में असमर्थ है। बहुराष्ट्रीय कंपनी अपने काम के लिए कम दर पर वस्तुएं खरीदकर पुनर्निर्यात करती है। मतलब क्या, बहुराष्ट्रीय कंपनियों की भूमिका बतानी है कि ये किसी के हित के लिए काम नहीं करती, सिर्फ अपने लाभ के लिए। उनको समाज से कोई मतलब नहीं है, ये सिर्फ जो वहां फैक्ट्री लगाएंगे भाई जहां उनको लाभ होता है। तो इसका पूरा आंसर इस तरीके से लिखना है, ठीक है। आगे चलो, वैश्वीकरण की प्रक्रिया में किन चीजों का प्रवाह देखा जाता है? तो वैश्वीकरण क्या है भाई? आयात निर्यात का, पूरे हर देशों का कनेक्शन। तो भाई आयात निर्यात होगा मतलब क्या, वस्तुएं आएंगी, तकनीक हमारे यहाँ आएगी, श्रमिक रोजगार जाएंगे, पूंजी। तो वैश्वीकरण में किन चीजों का प्रवाह होता है भाई? तकनीक का प्रवाह होता है, श्रमिक मतलब रोजगार होता है, लोग यहाँ के लोग दूसरे देशों के लिए काम करते हैं, दूसरे देशों के लोग यहाँ काम करने आते हैं। वस्तु सबसे बड़ी बात है, आयात निर्यात होता है, यही तो वैश्वीकरण है। पूंजी, एमएनसीज आती है तो वैश्वीकरण के कारण ही तो दूसरी कंपनी हमारे यहाँ आती है। तो प्रवाह किन चीजों का होता है? तकनीक, श्रमिक, वस्तु और पूंजी, इन सब चीज के बारे में आपको बताना है, ठीक। चलो आगे आ जाओ।
वैश्वीकरण का सर्वाधिक दुष्परिणाम भारत में किस क्षेत्र में पड़ा? वैश्वीकरण से क्या आशय है? भारत में वैश्वीकरण के प्रभाव को स्पष्ट कीजिए। तो वैश्वीकरण क्या है लिख लिए, ठीक। विभिन्न देशों के बीच परस्पर संबंध और तीव्र एकीकरण की प्रक्रिया को ही क्या कहते हैं हम? वैश्वीकरण। अधिक से अधिक वस्तुएं, सेवाएं, निवेश और प्रौद्योगिकी का उत्पादन प्रदान हो रहा है। वैश्वीकरण के दुष्परिणाम भारत में क्या क्या हो सकते हैं? सस्ती दर पर कारीगर से माल लिया जाता है, जिससे कारीगर गरीब और कंपनी मालामाल होती है। जैसे अगर कुछ प्रोडक्शन हो रहा है ना, कपास लेना है तो क्या वो किसानों से बहुत कम दर पर ले लेंगे, फिर उससे महंगे कपड़े बना के बेचेंगे। तो जो निम्न लेवल के कारीगर होते हैं उनको क्या है, बहुत कम मिलता है, तो उनको हानि होती है, ठीक। प्रतिस्पर्धा ने कुशलता की किनारे कर दिया है, ठीक है। प्रतिस्पर्धा मतलब फैक्ट्री में जो बने बेचो। कुशलता जो पहले हाथ से घर घर में कपड़े बनते थे, कतघा उद्योग चलते थे, अच्छे अच्छे पेंटिंग्स बनते थे, वो सब कब अब मशीनकृत, मतलब जो भी चीज़ हो रही है मशीनकृत। तो भारत में बहुत सारे जो हस्तकला उद्योग थे, कुटीर उद्योग थे, सब बंद होते आ गए। हमारे यहाँ भी देखो अभी जांजगीर चांपा वगैरह में हो गया, बहुत जगह साड़ी वाड़ी बनती है बहुत ज़्यादा, वो रेशम के कपड़े से कोसा ये सब, लेकिन क्या अब मशीन आधारित, अब भाई वो हाथ से बना रहा है तो चार हज़ार पाँच हज़ार बिकेगा, उसी जगह इंसान दो हज़ार की चार साड़ियाँ लेके खरीद लेगा ना। तो यही क्या है, प्रतिस्पर्धा ने क्या किया, कुशलता को कम कर दिया, ठीक। विदेशी व्यापार बहुराष्ट्रीय कंपनियों के नियंत्रण में चला गया है। बिल्कुल सही बात है कि जो हमारे जितने भी व्यापार है वो बहुत ज़्यादा क्या है, बाहर की कंपनियों द्वारा संचालित होने लगे, तो इससे जो लोकल्स हैं, जो बहुत लोअर लेवल पे तबके पे होते हैं, उनको क्या है, नकारात्मक प्रभाव पड़ता है, क्योंकि उनको कोई इसका फायदा नहीं होता। औद्योगिक विकास के कारण पर्यावरण संतुलित हो रहा है, ये भी बहुत सही बात है, क्योंकि भाई पर्यावरण संतुलन इतना ज़्यादा हो गया है कि इसकी कोई हद नहीं है। ग्लोबल वार्मिंग, ओजोन पर क्षरण, कहीं भी बारिश, कभी भी ठंडा, ये सब क्या है हमारे ये वैश्वीकरण का बहुत ज़्यादा प्रतिरूप है, ठीक। घने जंगले काट कर सड़कें और कारखाने बनाते हैं, पक्की सड़कों के कारण भूमि का जल स्तर घट रहा है, ऑक्सीजन की कमी, बीमारियां बढ़ रही हैं, जल जीवन कृषि सभी प्रभावित हो रहे हैं, धन कुछ वर्गों तक केंद्रित, धन क्या है कुछ वर्गों तक केंद्रित हो गया। जैसे टाटा बिरला अंबानी वो बड़े हो रहे हैं, लेकिन जो गांव का किसान है उसको आज भी क्या होता है, जब कभी-कभी क्लाइमेटिक कंडीशन होती है ऐसी कि बहुत ज़्यादा बारिश हो गई, बाढ़ आ गई, तो उनको कुछ फ़ायदा नहीं होता। सिर्फ इनको फ़ायदा होगा क्योंकि ये बैठे बैठे कुछ ना कुछ प्रोडक्शन करते हैं, लेकिन जो लोअर तबके का इंसान है उसको किसी तरीके से फ़ायदा नहीं होता। तो वैश्वीकरण का प्रभाव देखा जाए ना, हमारे जो ग्रामीण किसान है, ग्रामीण लोग हैं, लोअर तबके के लोग हैं, मजदूर हैं, उन पे बहुत ज़्यादा पड़ा है, क्योंकि उनको मजदूरी बहुत कम मिलती है, बाहर की कंपनियां आती हैं, हमारे यहाँ का कच्चा माल उपयोग कर लेती हैं, ठीक। तो आप ये पॉइंट भी ऐड कर लो, कच्चा माल सस्ते में कच्चा माल उपयोग होने के कारण विकास की स्थिति नहीं डेवलप हो पाती है, कम रोजगार नहीं होने के कारण जो भी रोज मिलता है हम उसमें काम करने लग जाते हैं, जैसे कुशल कारीगरता की कमी होती है। तो ये सब चीज़ें क्या है, आप पॉइंट्स को ऐड करेंगे, ठीक। अगले क्वेश्चन में आ जाते हैं, श्रम कानून में लचीलापन कंपनियों को कैसे मदद करता है? लचीलापन मतलब क्या है, सरकार ये छोड़ दे कि भाई हर कंपनी अपने अकॉर्डिंग रूल बनाएगा, तो क्या होगा भाई, जो मालिक है वो कितने घंटों भी लोगों से काम कराएगा, वेतन कम देगा, छुट्टियाँ नहीं देगा, है ना, काम के लिए व्यवस्था अच्छी चाहिए कि वातावरण अच्छा होना चाहिए, शुद्ध पानी मिलना चाहिए, स्वास्थ्य सेवाएं देनी चाहिए, ये सब क्या होगा, कुछ भी नहीं होगा। तो लचीलापन से क्या है, मालिक को फायदा होता है, लेकिन श्रमिकों को क्या होता है, नुकसान होता है, ठीक है। तो इसमें क्या की पॉइंट लिखोगे, श्रम कानून में लचीलापन होने से कम पारिश्रमिक पर अधिक काम करने पर मजदूर से लिया जाता है, मतलब पैसे कम मिलते हैं लेकिन काम के घंटे ज्यादा होते हैं, ठीक। माल की उत्पादन लागत कम होने के कारण कंपनियों को माल सस्ते में मिल जाता है, ठीक। माल का उत्पादन, ठीक है, माल का उत्पादन कम हुआ मतलब अगर श्रमिकों को कम दे रहे हो तो आपका प्रोडक्शन कॉस्ट कम हुआ, प्रोडक्शन कॉस्ट कम हुआ तो आप क्या करोगे, जो चीजें हैं उसको सस्ते में बेचोगे, तो उससे क्या होगा, जब कंपनी फिर उसको महंगे में बेचेगी, सस्ते में खरीद के महंगे में बेचेगी, तो उससे क्या होगा, कंपनियों को ही एट लास्ट फायदा होगा, ठीक। कंपनियां सस्ते माल पर अधिक लाभ कमा लेती हैं, यद्यपि इससे मजदूरों का आर्थिक नुकसान होता है। क्यों? क्योंकि उनको अधिक ज्यादा घंटे काम कराती है, लेकिन क्या होगा, वो उनको पैसे उतने नहीं देती, लेकिन हाँ बस काम करती काम करती है। तो ये सब चीजें आपको लिखनी होगी। लचीलापन से क्या होगा भाई, उनके लचीलेपन होने से वो स्वास्थ्य सेवाएं पर ध्यान नहीं देंगे, काम के जो घंटे हैं उनको अनियमित रखेंगे, वेतन अनियमित रहेगा, श्रमिकों के जो मूलभूत अधिकार हैं उन पर ध्यान नहीं दिया जाएगा। तो ये सब पॉइंट सेट करो तो ये आपके मार्क्स अच्छे होंगे, ठीक। आगे चलो, व्यापार और निवेश नीतियों का उदारीकरण वैश्वीकरण की प्रक्रिया में कैसे सहायता होता है। व्यापार और निवेश की नीतियों में उदारीकरण तो कैसे होगा, व्यापार अगर इजी हो रहा है तो हमारे यहाँ की चीजें बनी जो प्रोडक्ट्स हैं दूसरे देश जाएंगी, दूसरे देश की चीजें हमारे यहाँ आएंगी, तो यही क्या है उदारीकरण, इसी से क्या है वैश्वीकरण, यही तो लिखना है। व्यापार और निवेश नीतियों के उदारीकरण के कारण आयात निर्यात सुगम हो जाएगा, विदेशी कंपनियों को प्रोत्साहन मिलता है, उत्पादकों को निर्णय लेने की स्वतंत्रता मिल जाती है, इससे वैश्वीकरण को बढ़ावा मिलता है। तो ये सब क्या है पॉइंट्स आपको ऐड करने। वैश्वीकरण से छोटे उत्पादकों को कौन कौन सी चुनौतियों का सामना करना पड़ता है, क्या होगा भाई, वो जो बड़ी बड़ी कंपनियां उसके मुकाबले लग नहीं पाते हैं और वो खुद छोटे लेवल पे काम कर रहे हैं तो उनका कॉस्ट प्रोडक्शन ज़्यादा होता है। बड़ी बड़ी कंपनियां एक बार में हज़ार बना रही है तो उनका कॉस्ट प्रोडक्शन कम होता है। तो ये अगर कोई एक व्यक्ति सौ रुपये में बनाएगा, कंपनियां उसको दस रुपये में बना के बेच देती हैं, तो इसकी सामान कम बिकते हैं, इसके सामान ज़्यादा बिकते हैं, है ना। और ये मशीनकृत है तो एकदम परफेक्ट होता है, इसके क्या हो कई खराब हो जाते हैं। तो ये सब क्या है, जो लोअर लेवल के कारीगर होते हैं उनको नुकसान होता है, ठीक। प्रतिस्पर्धा में टिक नहीं पाते हैं, उन्हें अपने श्रमिकों को कम लागत पर रखकर माल कंपनी को सस्ती पर उपलब्ध कराना पड़ता है। श्रमिकों को स्थायी तौर पर रखने से उनकी मजदूरी बढ़ती है, इसलिए अस्थायी रोजगार दे, देना पड़ता है। छोटे उत्पादकों को सामने कच्चा माल, श्रमिक, प्रतिस्पर्धा सभी चुनौतियों को एक साथ उत्पन्न हो रही है, ठीक है। भाई अगर छोटा फैक्ट्री है, ठीक है, जैसे कोई छोटा कॉपी बनाने वाला है, ठीक है, कोई गांव का कॉपी फैक्ट्री है, ठीक है, अब उसके पास तीन से चार ही है, ठीक है, अब वो परमानेंट रखेगा तो वो पंद्रह से बीस हजार मांगेगा, वो उतना दे नहीं सकता। इसलिए क्या है, पाँच पाँच हजार में चल एक दो महीने तीन महीने कोई आएगा फिर निकलेगा, फिर दो महीने आएगा तीन महीने निकलेगा, तो ये क्या होता है, अस्थायी होते हैं। लेकिन उसी जगह स्थायी रखना है तो आपको एकदम उसको अच्छा खासा सैलरी देना पड़ेगा, है ना, उसको काम के लिए अच्छी व्यवस्था करनी पड़ेगी। तो ये छोटे जो श्रमिक होते हैं, छोटे कारीगर होते हैं, वो नहीं कर पाते। इसलिए क्या जो बड़ी प्रतिस्पर्धा वाली कंपनी होती है उसके सामने वो टिक नहीं पाते, तो उससे लागत में उनकी बढ़ोतरी होती है, ठीक है, उनके सामान का प्रोडक्शन बढ़ता है, ठीक है, कॉस्ट बढ़ता है। तो ये सब चीज़ें होती हैं क्या जब छोटे कारीगर होते हैं वो बड़े कारीगर बड़े कंपनियों के सामने नहीं टिक पाते, ठीक है। अगले प्रश्न पे आ जाओ, आयात और निर्यात। आयात का मतलब है दूसरे देशों से सामान आना, निर्यात का मतलब हमारे देश से दूसरे जगह जाना। तो आ, आने वाली चीजों पर जब हम टैक्स लगाएंगे वो क्या होगा, आयात कर। जाने वाली चीजों पर हम टैक्स लगाएंगे वो होगा निर्यात कर, ठीक। जो वस्तुएं दूसरे देशों से व्यापारिक उद्देश्य से मंगाई जाती है उन वस्तुओं पर यदि सरकार को कर लगाती है तो उसे आयात कर कहते हैं। भारत केंद्र यह लगाती है, ठीक। किसी भी तरह के उत्पादकों को बाहर से के किसी देश में बेचने के लिए लगाया जाने वाला कर निर्यात कर कहलाता है, ठीक है। ये क्यों जरूरत है भाई आयात कर, कि भाई कोई बाहर से मटेरियल आ रहा है तो उसको थोड़ा सा महंगा करें, या कोई बाहर का व्यक्ति हमारे यहाँ बेचने आ रहा है तो उसको कुछ तो उससे हम ले भैया, वो हमारे यहाँ से पैसा कमा के जाएगा ना, तो उससे हमें कुछ तो पैसा लेना पड़ेगा। इसलिए क्या करते हैं हम आयात कर। निर्यात कर इसलिए लेते हैं भाई क्योंकि वो देश में बनी हुई चीजें हैं, तो उसका कुछ अंश भारत में जाना चाहिए, भारत सरकार को जाना चाहिए, ताकि वो विकास के कार्यों में लगा सके। इसलिए क्या है, हमें निर्यात कर लेना पड़ता है, ठीक है। तो ये होते हैं आयात कर और निर्यात कर। चलो आगे आ जाओ, विश्व व्यापार संगठन क्या है, डब्ल्यूटीओ के बारे में पढ़ना है, ठीक है। डब्ल्यूटीओ क्या है, एक व्यापारिक विश्व व्यापार एक संस्था है जो सभी देशों के मध्य जो व्यापार होता है उसको देख रेख करती है। वो ये नहीं बताती कि भाई तू यहाँ ना देख भाई अमेरिका, आप भारत के साथ ऐसा काम करोगे, वो नहीं बताती। वो क्या करती है, जो सभी देशों के बीच व्यापार हो रहा है उसके नियमों को देखती है, और कहीं किसी देश के साथ कोई घाटा हो रहा है या किसी देश को फायदा हो रहा है, इसका काम होता है देखना, ठीक है। बट ऐसा हकीकत में देखोगे तो डब्ल्यूटीओ सिर्फ विकसित देशों के लिए बना है, विकासशील देशों को इससे कोई फायदा नहीं होता, ठीक है। तो देख लो विश्व व्यापार संगठन क्या है भाई, एक अंतर सरकारी संगठन है जो भाग लेने वाले देशों के बीच व्यापार समझौता पर बातचीत के लिए एक मंच प्रदान करता है, उत्पादक सेवा और बौद्धिक संपदा में अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को नियंत्रित करता है, ठीक है। क्या है, जब सामान है इंडिया से क्या जाएगा, अमेरिका जाएगा, तो यहाँ जा रहा है यहाँ आ रहा है, तो उसके लिए कौन कौन से रूल्स होने चाहिए, टैक्सेस कितने लगने चाहिए, ठीक है, अगर कोई व्यक्ति आ रहा है तो उसको कौन सी सुरक्षा देनी चाहिए, ये सब क्या है डब्ल्यूटीओ के जितने भी सदस्य होते हैं वो उन लोग सब मिलके डिसाइड करते हैं। तो ये एक मंच प्रोवाइड करता है कि सभी देशों के लोग आए, भाई अब हर देश के लोग काम कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं एक जगह बैठेंगे, है ना। जैसे आप लोग स्कूल में पढ़ते हो, हर स्कूल के कोई फंक्शन होगा तो पूरे फंक्शन के लिए कोई ना कोई एक रूम में आप लोग बैठ के सब डिसाइड करोगे, हर स्कूल का, हर क्लास का एक कैप्टन जाएगा वो डिसाइड करेगा। तो वैसे ही एक डब्ल्यूटीओ एक मंच है जहां हर देश के प्रतिनिधि आके क्या करते हैं, व्यापारिक मुद्दों पर बात करते हैं, ठीक है। विश्व व्यापार संगठन की स्थापना सन 1945 में हुई थी। द्वितीय विश्व महायुद्ध के बाद क्या हुआ था, विदेशी व्यापार को सुगम बनाने के लिए इसकी स्थापना की गई थी, ठीक।
अंतर्राष्ट्रीय व्यापार की सुविधाओं को बढ़ाने के लिए उन्नीस सौ सैंतालीस में जेनेवा सम्मेलन में एक समझौता गेट हुआ था। यह समझौता ही सामान्य प्रशुल्क व्यापार समझौता कहा जाता है और इसी को बाद में क्या कहा गया, हमने डब्ल्यूटीओ कहा गया, ठीक है। तो डब्ल्यूटीओ के बारे में आएगा तो आपको इतनी चीजें लिखनी होगी, ठीक। चलो आगे आ जाओ। आपके आसपास ऐसी कौन सी चीजें उपलब्ध हैं जो हमें दूसरे देशों से जोड़ती है? तो भाई ये तो आप खुद ही लिखोगे, है ना। कंप्यूटर हो गया, मोबाइल हो गया, इंटरनेट सेवाएं हो गई, संचार माध्यम, उपग्रह, सैटेलाइट, ये सब चीजें आपको जो जो चीजें आती है ये आंसर पूरा लिख दोगे, ठीक है। तो बच्चों ये चैप्टर पूरा खत्म हुआ, वैश्वीकरण खत्म हो गया। अब दो से तीन चैप्टर बचे हैं, उसके बाद आपका पूरा एसएसटी खत्म। ज्यादा टेंशन नहीं लेना है, एक दो बार सुन लोगे पूरा चैप्टर लिख लोगे। और सुनी हुई चीजें बहुत याद होती है, जैसे गाना सुनने रहते तो याद हो जाता है ना भाई, दो से तीन बार गाना सुन लो याद हो जाता है ना। उसी प्रकार ये चैप्टर है, दो से तीन बार सुनो, पढ़ो और टॉपिक्स को देख लो, पूरे क्वेश्चन बनेंगे, ज्यादा टेंशन नहीं लेना है। बहुत अच्छा एग्जाम जाएगा और मेरे बच्चे बहुत अच्छा करेंगे, है ना। तो बेस्ट ऑफ लक बच्चों, रिटर्न प्रैक्टिस करते रहो और ऐसे चैप्टर्स को आगे पढ़ते रहो, ठीक है। चलो बाय।